असलाम अलेकम, आज हम बनाएंगे हेल्दी सैलड ये बहुत ही मज़े का सैलड बनता है, ये वाइट चने और रेड लोबिये से बना रही हूँ ये रेड लोबिये को और चनों को मैंने बॉाइल करके फ्रीजर में रखा होता है ये वोई वाले लिगे हैं, ये रेड लोबिया इसके अंदर जाएगा, उबला एक अप, वाइट चने उबले एक अप और आदा काप इसके अंदर खीरा कटा क्यूब्स में अड़ कार रही हूँ और आदा काप इसके अंदर चॉप्ट प्याज अब इसके अंदर मैं इमली की चटनी अड़ कार रही हूँ ये इमली को बगो के थोड़ी देर राख दें, उसका पलप नकाल के उसके अंदर कुटी, मिर्च, नमक और बुना पिसा, जीरा और थोड़ी सी चीनी डाल के उसको इस तरह पका के वो आप फ्रीज में राख दें और जब भी इस तरह चाहें आप नकालें उसको और बनाएं और उसके अंदर थोड़ा सा वाइट विनिगर डाल लें वो फिर हराब भी नहीं होती, उसको फ्रीज में रखें उसको दो तीन अफ़ते तक आप इस्तमाल कर सकते हैं, यह मैंने बना आके इस तरह फ्रीज में रखी होती है, यह वही वाली चटनी ली है आदी टी स्पून इसके अंदर काला नमक अड़ कर रही हूं और इसको मिक्स कर दूँगी यह बहुत ही मज़े का सैलड बनता है, यह पहले भी मैंने बहुत पहले सैलड बनाया था, यह रैड लोबिये का और चनों का और उसके अंदर मैंने इमली की चटनी की बनाने का भी तरीका बताया था और उसके अंदर वो जिंजर पौडर भी मैंने आड़ किया था जिंजर पौडर से भी बहुत मज़े का फ्लेवर आता है वो मैं उस सैलड का लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में इसके अंदर वेजिटेबल भी मैंने अड़ की हैं और इस तरह अगर आप वाइल कारके चने को लोबियो को राक दिया करें फ्रीजर में और चटनी भी बना के फ्रीज में और आप जब चाहें आप इसको नकाल लें और बनाएं यह गर्मियों में सैलड बहुत अच्छे लगते हैं आप इनको खाया करें यह बहुत मज़े का सैलड बनता है अपनी मर्जी से फिर आप इसके अंदर वेजिटेबल जितनी भी आड़ करना चाहते हैं वो आप कार सकते हैं अगर हाली वो लोबिये का और चनों का भी आप बनाएंगे वो भी बहुत मज़े का बनेगा आप इसको बनाएं ट्राइ करें यह बहुत ही मज़े का सैलड बनता है थैंक्स फर वाचिंग ओके अलाफीज